हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आप सबके लिए चटपटे और मसालेदार कीमा और आलू की रेसिपी। आप घर पर ही मसालेदार कीमा और पूरी बना के तैयार कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान है इसे बनाना। वीडियो को पूरा ज़रूर देखना, तभी आप जान पाएँगे कि मैंने इसे कैसे बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। आलू और कीमा बनाने के लिए हमने यहाँ पे देखिए आधा किलो के करीब जो है कीमा लिया है। आपको जिस कीमे का जो है बनाना है, मटन, चिकन जो भी आप वो ले सकते हैं। यहाँ पे हमने आलू को बड़े बड़े टुकड़ों में कट किया है, यानी कि एक आलू में दो भाग करके, और कीमा को हमने धोकर साफ कर लिया है। इसे हम साइड में रखते हैं। सबसे पहले हम मसाला तैयार करेंगे। एक मिक्सिंग जार में एक प्याज डालेंगे, दो टुकड़ा अदरक का डालेंगे, कुछ लहसुन की कली डालेंगे। यहाँ पे हमने छः हरी लाल मिर्च ली है, ये डाल देंगे। अब इसका ढक्कन लगा के हमें जो है एक बारीक सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है और ये हमारा पेस्ट जो है वो बन के तैयार हो गया है। इसे हम रख देते हैं साइड में। चलिए हम कीमा बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने गैस पर एक कुकर चढ़ा दिया है। कीमा को हम कुकर में बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे तरीके से पक जाता है। अब देखिए इसे हम बनाएंगे सरसों के तेल में। कुकर में तेल डाल देंगे। तेल जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा, यहाँ पर हमने सभी गरम मसाले लिए हैं। एक तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची, तीन हमने लौंग, कुछ काली मिर्च के दाने, यहाँ पे एक चम्मच के करीब जीरा लिया है, एक जो है दालचीनी का टुकड़ा, एक छोटी इलायची, एक चकली फूल और कुछ जावित्री ली है। यहाँ पर हमने इतने जो है खड़े गरम मसाले लिए हैं। बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त इसका टेस्ट आता है। तो जैसे ही तेल गरम होगा, हम सबसे पहले तेल में डाल देंगे ये जितने भी हमने खड़े गरम मसाले लिए हैं। इसे डालने के बाद आप देखिए यहाँ पर हमने इस तरह से लच्छे जैसे जो है बारीक प्याज कट किए हैं। अब यहाँ पर हमने दो जो है मीडियम साइज प्याज को कट कर लिया था, तो इसमें प्याज डाल देते हैं। अब इसे हम थोड़ा सा चलाएंगे और हल्का लाल कलर का हमें प्याज को चलाते हुए भून कर तैयार करना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। अब प्याज को हमें हल्का लाल कलर का फ्राई कर लेना है और आप देख सकते हैं प्याज हमारी बहुत ही ज़्यादा नहीं, एकदम हल्की लाल कलर की फ्राई हो चुकी है। प्याज को हमें एकदम ब्राउन कलर का नहीं करना है। अब यहाँ पे प्याज हमारी तैयार है। अब जो हमने कीमा को जो है धोकर साफ करके रखा है वही कीमा हमें इसमें डाल देना है। कीमा डालने के बाद अब चम्मच से इसे हमें बहुत ही अच्छे तरीके से जो है मिक्स करना है।
अगर आप सब भी इस तरीके से एक बार कीमा अपने घर पे बनाएँगे, कीमा और पूरी के साथ में तो बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त घर में ही आप मसालेदार आलू और कीमा को बना के तैयार कर सकते हैं। आप इसे पराठे या फिर पूरी के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। अब कीमा को मिक्स करने के बाद इस पर ढक्कन लगा देते हैं ऊपर से। कुछ टाइम के बाद इसे हम फिर से चेक करते हैं। और ये देखिए कीमा जो है बहुत ही अच्छे तरीके से पक रहा है। तो इसे ना हम एक बार फिर से चला लेते हैं चम्मच से। अब इसे चलाने के बाद अब इसमें हम जो डालेंगे, चलिए वो देख लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच हम यहाँ पे जो है गरम मसाला पाउडर डाल देंगे। अब यहाँ पे टेस्ट के हिसाब से हमें नमक डाल देना है। इसके बाद जो हमने मसाला पेस्ट को पहले तैयार करके रखा था, वही वाला मसाला पेस्ट इसमें डाल देंगे। अब डालने के बाद सभी चीज़ों को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। मसाला कीमा जो है वो अच्छे से मिल जाना चाहिए। अब इसे मिलाने के बाद देखिए, जो हमने आलू को कट करके रखा था ना, सभी आलू को हमें जो है डाल देना है कुकर के अंदर। आलू और कीमा की ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त बनती है। आप सब भी आलू और कीमा की ये रेसिपी को इसी तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो देखिए, आलू और कीमा को हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। मिक्स करने के बाद इसे हमें चलाते हुए जो है भून लेना है जब तक कीमा और तेल जो है अलग ना हो जाए, मसाला जो है अपना तेल ना छोड़ दे, तब तक इसे हमें भून कर तैयार कर लेना है। और आप देख सकते हैं, ये देखिए, मसाला जो है तेल को बहुत ही अच्छी तरीके से छोड़ दिया है। ये हमारा मसाला कीमा जो है वो भून कर तैयार हो गया है बहुत ही अच्छे तरीके से। अब देखिए, यहाँ पे हमें सबसे पहले इसमें जो है पानी ऐड करना है तो मैं आपको इस तरह से दिखा दे रही हूँ। देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से मसाले ने तेल को छोड़ दिया है। अब यहाँ पर हमने एक गिलास से कम जो है इसमें पानी डाल दिया है। जितना आपको इसकी ग्रेवी बनाना है, उतना आप इसमें पानी डाल सकते हैं। अगर इस तरह से आप इसमें कम पानी डालेंगे तो और ही टेस्टी बनेगा। देखिए, अब इसका हम ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन लगाने के बाद अब कुकर में हमें पूरी दो सीटी लगा लेना है। दो सीटी के बाद हम आपको चेक करके दिखाएँगे। कुकर में हमने दो सीटी लगा के तैयार कर लिया है। अच्छे से ठंडा भी हो गया है, इसे खोल के चेक करते हैं। और ये देखिए, कीमा और आलू मसालेदार बहुत ही अच्छे तरीके से बनके तैयार हो गया है। मैं आपको चम्मच से जो है निकाल के दिखाती हूँ। इसका पानी जो है वो थोड़ा सा कम हो गया है ग्रेवी के जैसे ये हमारा कीमा आलू बनके तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बना है तो चलिए मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ।
और ये देखिए मसाले और चटपटेदार ये हमारा आलू और कीमा रेसिपी बनके तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बना है। आप इसे पराठे या फिर पूरी के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगता है। अब कीमा जो है वो हमारा बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा ये मसाले और चटपटेदार बना है। इसे हम रख देते हैं साइड में। अब इसके बाद हमने यहाँ पर जो है गेहूँ के आटे और कस्तूरी मेथी से ये खस्ता और हेल्दी पूरी बना के तैयार की है। कीमे के साथ में हमने ये खस्ता पूरी बना के तैयार की है, जो बहुत ही ज़्यादा खस्ता और एकदम से नमकीन है। आप इसे इस कीमे के साथ में एक बार ज़रूर ट्राई करना, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी कीमा पूरी घर पर ही बनके तैयार होती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। Thank you.